इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Laptop se WhatsApp में किसी को भी फोटोज कैसे भेज सकते हैं। तो सबसे पहले आपको विंडो बटन को दबाना है या या फिर यहां पर सर्च कर लें और यहां पर आपको अपने ब्राउजर को ओपन करना है। अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट एज है तो यहां पर एज लिखे, या अगर आप क्रोम यूज करते हैं तो यहां पर क्रोम सर्च करें और ओपन कर लें। अगर आपके पास इंटरनेट एक्सप्लोरर है तो वो ओपन कर ले, या फायरफॉक्स है तो वो ओपन कर लें। तो हम यहाँ पर E D G E Edge open करेंगे क्योंकि ज़्यादातर कंप्यूटर में माइक्रोसॉफ्ट एज होता है। तो क्लिक करके इसे ओपन कर लेते हैं, इसे बड़ा कर लेते हैं। अब आपको यहाँ पर दो सर्च के ऑप्शन मिलेंगे, तो किसी पर भी आप सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सर्च करते वक्त लिखना है व्हाट्सएप व्हाट्सएप वेब, ये लिखें और इसे सर्च करें और ओपन कर लें। यहाँ पर आपको पहला ही ऑप्शन मिल जाएगा व्हाट्सएप वेब का, तो इसे क्लिक करें और ओपन कर लें। तो कुछ इस तरीके से ये ओपन हो जाता है। अब इसके बाद आपको आपके फोन में आना है और व्हाट्सएप को क्लिक करके ओपन कर लेना है और थ्री डॉट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर दिखाई देगा लिंक्ड अ डिवाइस, क्लिक करें और ओपन कर लें। लिंक अ डिवाइस यहाँ से भी क्लिक करें और ओपन कर लें। और अब आपसे पासवर्ड अगर मांगता है तो पासवर्ड दे दे, अनलॉक करें अपने Laptop अपने फ़ोन को। और यहाँ पर स्कैन का ऑप्शन आएगा, आपको सिर्फ स्क्रीन स्कैन कर देना है फ़ोन को लेके जाकर Laptop के सामने, और उसके बाद आपके फ़ोन का जो व्हाट्सएप स्क्रीन होगी वो Laptop में आ जाएगी। अब अगर आप जिस नंबर पर भी भेजना चाहते हैं फ़ोटो को उसे सेलेक्ट कर लें। जैसे इस नंबर पर मुझे भेजना है तो मैंने इसे ओपन कर लिया है, ये नंबर यहाँ पर आ जाएगा। अब ये पिन का ऑप्शन आपको दिखता है, इस पर क्लिक कर लें और यहाँ पर आपको फोटोज़ का ऑप्शन दिखता है, इस पर क्लिक कर लें। अब मान लीजिए मुझे इस फोटो को भेजना है किसको भी, तो इस पर सेलेक्ट किया मैंने और ओपन किया और यहाँ पर आपको ये सेंड का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर दें। इस तरीके से आप फोटोज भेज सकते हैं। अगर आप कुछ और भेजना चाहते हैं तो इसी तरीके से कुछ और भी भेज सकते हैं अपने Laptop कंप्यूटर में। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो Techsore को सब्सक्राइब जरूर कर दें।